बिस्मिल्ला इरह्मान रहीम, अस्रामालेकुम आज हम फढ़ेंगे एडाउटेशन पर फॉलिनेशन फॉलिनेशन एक प्रोसेस है जिसमें हमारे पास एंतर से फॉलन ग्रेंज जो होते है वो आज आते हैं स्टेग्मा जो कि थीमेल पार्ट आप प्लाव रहे हैं सो एंतर से फॉलन ग्रेंज का पहुंसना स्टेग्मा तक ये प्रोसेस एफ फॉलिनेशन एंशोर करने के लिए प्लावर में कुछ यूनीक करेक्टर होने जाहिए या उसमें कुछ हास किसम की अडॉफटेशन होने चाहिए ताकि वो एंशोर करें पॉलिनेशन पुलिनाशन सपनी आसे आसे उपल्цион के वाले साखी है फर्स राटी इसे झानक तर यह कुट्टी तो is the entamopolis flowers entamopolis flowers are known as wind coordinated flowers so such type of coordination that is bring about by the vent these kind of flowers is known as an entamopolis flower sorry yeah but insects so insect coordinated flowers are basically known as entamopolis so entamopolis है so basically इसकी राम से जाहे है that is bring about by insects so entamopolis pollination या flowers की जो हमारे पास pollinations होती है वो insects की जरिये होती है birds की जरिये birds and some other mammals animals are involved in that process so entamopolis जो है insect pollinated flowers है और इसकी फोलिनेशन जो होती है ये cross pollination होती है और इस cross pollination को ensure करने के लिए insects birds birds and other animals जो होती है अपना किरदार अदार करते है इस flowers की जो की insect pollinated flowers है उसकी कुछ unique characters है are they having certain adaptation to ensure pollination so us characters को हम पढ़ेंगी किस में क्या-क्या characters होनी चाहिए the first one they are brightly colored petals इसकी जो फैरल्स होती है वो brightly colored होती है it means they are conspicuous shooby होती है और notable होती है that's why insects होती है इसकी तरफ आसानी से attract हो जाती है और यहां तक आ जाती है so it's directly colored petals की जाती है and insects जो होती है birds जाती है इसकी तरफ आसानी से आ जाती है because they are conspicuous the second one they are having the large petals इसके petals जो होती है वो large होती है color petals जो कि पूल की पत्ते होती है basically so यह पत्ती जो होती है different flowers के different colors के होती है so यहां पर इसकी size जो होती है they are the large petals वही बात है ताकि insects जो है उसकी तरफ attract हो जाए the third property or the character or adaptation is they produce the fragrance they produce the fragrance because of the nectar जो हमारे पास होता है यह pushboo जो होता है यह produce करते है और यह हवा में इस तरह से चले जाती है तो insects होती है वो आसानी से इसकी तरफ attract होती है because of its fragrance the next one is the phrases of nectar इसमें nectar पाया जाता है और nectar क्या है? nectar is basically a solution of sugars यह sugars का solution होता है and there is the food for the many type of animals बहुत ज्यादा animals है जिसकी food जो their dependency वो इस nectar पर होती है so they produce the nectar और यह food होता है मुफतलिप किसम के animals के लिए जब इसी food को लेने की लिए काने की लिए आते हैं तो थब उसके जो पाव होती है या बूड़ी होती है उस पर जो होती है वो जो फोलिंगेंस मुझूत होती है basically बूड़ दूसरी में जाते है तो ही इसकी लिए फ्लावर से पट चाथे इसकी जो ठीपक जाते है तो फोलिंगेंस मुझुता को भी ट्रास्पर कर लेते बीए मुझाज़ को दूसरी फ्लावर में यह रराँज़ा होती है The next one they have in the sticky follen, इसके जो follen होती है फ्लावर में मैल पार्ट के जो एंतर होता है इसमें फ्लावर में जो जो इसमें फ्लावर में जो उसकी होते हैं इसके क्यों होते है? बिकास एक फ्लावर है वो इसका एक इंसेक्ट आकर बेढ जाती है तो वो जो खुराग के लिए अपनी आती है, जो मैंने आपको स्टार में बता है कि नेक्टर लेनी के लिए था है अज़ा वोउसका फूट होता है जब वोड़ को लहने जब आती है तो उसके बोड़ी पर फोलिंगरस को ट्रांस्पर करे लोते हैं because they are sticky, उसके बोड़ी के साथ चेपिक जाते हैं और इसी तरह से उसके बोड़ी के साथ जब वो दूसरी प्लावर में चले जाते हैं तो वो दूसरी प्लावर में इसी तरह से फोलंगेंस को ट्रास्फर कर लोते हैं because they are having the sticky stigmas, next character भी इसका यह है उसका जो stigmas होता है, वो basically sticky होता है so sticky होने की वो जासे फोलंगेंस के साथ अटेच हो जाते हैं उसके साथ चेपिक जाते हैं and that in turn brings about the pollination, cross pollination so इसी तरह से एंसे इंसे इंटामापे इस फ्लावर इंसक्त पोलिनेट है फ्लावर से हैं इसके एक्जाम्पल हमारे पास क्या है, the first one इसके एक्जाम्पल हम लेख सकते हैं, बोगर्वेला रोज में भी यह हमारे पास होते हैं और इसके लावा आर्केड में भी पाई जाते हैं for example आर्केड इस डिप्टन हमारे पास है इस तरा सिर्ण शचाम्पला इस प्लावर में फोड़ों में हमारे पास इंटरमापिलिस प्लावर से लावर से क्या है the second type is known as Enemopilus flowers Enemopilus flowers वो फ्लावर से जो कि विंग चाहिए पोलिनेट होते हैं So Enomarbellous Plows are the wind pollinated flowers because it's a pollination, cross pollination, is because of wind pollination, because of wind pollination. In this way, we call this Enomarbellous Flower. In this way, there are some unique characters and adaptations that are poisons. The first one, they are having lack of scent or pregness. In this way, scent has a pregness, which is not because of wind pollination. So, it's not because of wind, so it's not because of other animals, or if it's a flower, then it's a pollination. So, it's not because of any animals, it needs wind to pollination. So, that's why it's not scent or pregness. It's not because of the second one. The second one, the pollen grains, there are some characters. When we produce food in grains, they are very small sizes, they are very small sizes, they are small sizes, they are smooth, they are smooth, they are smooth, they are smooth. Why? Because when the enter, we have a smoothness, we have a smoothness, which is easy to get rid of the enter. Easily removable from the enter. So, that's why. The next character, the pollen grains will increase the buoyancy. The pollen grains will increase the buoyancy. The pollen grains will increase the buoyancy. The next character is having the fiddri stegma. It's stegma that they need to fall in insects, because of the wind, and the pollen grains of pollen grains. It will reduce the buoyancy. It will increase the buoyancy when the pollen binds. So, the pollen grains will increase the buoyancy. The next character is having the large enter. इसके ぜो enthr होते हैं ओangenे बड़े होते हैं और इसके स्टाक्ट भोते है वो long stack फिलिट्स है मैं आप थोड़ा सा इसका डायगराम बना लिता हूँ आपको पता होगा कि मैंने आपको बताया था कि इसके जो एंतर होती है ये हमारे पास लार्ज होती है और इसके जो विलमेंट है ये लूं खोती है क्यों से जब बड़ी होती है लंबा फिलमेंट बड़ा उसने पाए और या विल्द इसका बाध tookie जाता है अवा उसपर जो होते है। इसके इभर आ जाती है। इस तरा से दूसरी प्लाव में असाली सी चली जाती है। उसकी size large जो टेढ़ एक आप्रेशन इनप़िशन हमारे पास पौलनेशन होते है। पॉलनेशन इन्सोर करी। कि हमारे पास बुर्ण गेंज बनते है वो लाज कौ़ूंटियी में होते हैं..." क्यों," हुटरे यहाँ से चली जाते है ABOUT हवा की जरी है को चाहते है Рथा हुटरे ज़र करेंष़ रहों। So इसकी जाया होने की चांसेट बहुत ज्यादा होते हैं तूसली विथा सब्सक्राइए, कैसे इस्टाइब तैंसे इस चांसे जयादा होते हैं ये स्टेफाउज से अडाह करई लिभ्यञ लेंग खिर कर स्टा सकॉटेशन सा The बिकाज इंदाश कौंट की में इसको पूदूस करते है तो इसी तरह से पॉसेस जो होता है हूँ एंशोर हुजाता है इसकी एक्जामपल्स हम पर सकते हैं जाई इस लिखा है कॉनिपर्स में ये पुता है रिडार केशिंग पाई जाती है इसकी एक्जामपल्स हमारे पास इसकी नावा हमारे पास है इसकी एक्जामपल्स प्लावर्स जिसमें हमारे पास पॉसेस्ट होती है लेकिन भीकाज अब वार्ट की जरी ये पॉसकते है अबहां से बिल्सट की नाव्D ुषस पॉर्इन धिलिए की लिए आएमपल्स इसकी कान्सी धूनीप पॉर्णिेट इसकी हम फाले सी Alemoplus पॉर्विष में रिडा केशिती है इनमापलिस प्लावर, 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 इनमापलिस प्ल